समाज के सभी गणमान्य लोग, मेरे परिवारजन और मित्रजन और जितने भी लोग जिन्होंने आज तक मुझसे सेवाएँ ली है या किसी न किसी रूप से मुझसे जुड़े हैं, उन्हीं सभी लोगों को मेरा नमस्कार। मैं DrSushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeen Hospital। आज की स्थिति आपसे किसी से भी नहीं छुपी है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले पंद्रह दिन से हम सभी लोग, सारे डॉक्टर्स कोई मरीज़ नहीं देख रहे हैं। स्ट्राइक चल रही है, मरीजों को परेशानी हो रही है और मरीज अपना इलाज कराने के लिए राजस्थान के बाहर जा रहे हैं। और आप ये भी जानते हैं कि आज ये स्थिति क्यों उत्पन्न हुई है। राजस्थान के करीब करीब सभी प्राइवेट हॉस्पिटल्स पर आज बड़ा सा ताला लटक रहा है। कोई सपने में भी नहीं सोच सकता था कि दुर्लभ जी, बिरला, फोर्टिस और इतने बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स पे कभी ताला भी लग सकता है या पंद्रह दिन से यहाँ इलाज नहीं हो रहा है। और ये स्थिति क्यों उत्पन्न हुई, आप सभी को एक बार ज़रूर सोचना चाहिए कि ये स्थिति उत्पन्न होने का क्या कारण है। कारण भी आप लोग जानते हैं, सरकार द्वारा सारे चिकित्सकों पर लागू किया काला कानून और ये स्थिति राजस्थान सरकार के द्वारा चिकित्सकों पर थोपे गए काले कानून राइट टू हेल्थ बिल के कारण आई है। राजस्थान सरकार ने राइट टू हेल्थ के नाम पर एक ऐसा काला कानून चिकित्सकों पर लागू कर दिया गया है जिसमें कि चिकित्सकों के कितने ही सारे अधिकारों का हनन कर लिया गया है, जैसे कि राइट टू अर्न है, राइट टू हेल्थ है, राइट टू लिव है, राइट टू इंडिपेंडेंटली अर्निंग है और बहुत सारे आर्टिकल्स और धाराएँ हैं जिनका कि इस बिल के अंदर पालन नहीं किया गया है। और इसी विरोध के चलते एक महारैली का आयोजन पहले भी किया जा चुका है जिसमें एक लाख से अधिक डॉक्टरों ने पार्टिसिपेट किया था और सरकार को बताया था कि ये बिल हमें मंजूर नहीं है, लेकिन अभी तक भी सरकार ने इस पर कोई फैसला नहीं किया है। और इसी के चलते कल चार अप्रैल को एक और महा महा रैली का आयोजन किया जा रहा है जिसमें सभी चिकित्सक, चिकित्सकों के परिवारजन, उनके मित्रगण और जितने भी सामाजिक संस्थाएँ हैं जिन्होंने समाज की जिम्मेदारी ले रखी है कि समाज में सभी काम सही होना चाहिए, इलाज होना चाहिए, खाना मिलना चाहिए, बाकी सारे काम होने चाहिए, वहीं चिकित्सकों के अधिकारों की भी बात आती है, क्योंकि राइट टू हेल्थ बिल के कारण चिकित्सकों का भारतीय नागरिक होने के जो अधिकार प्राप्त हैं उन सभी का इसमें वायोलेशन कर दिया गया, उनको तोड़ दिया गया, उनकी धज्जियां उड़ा दी गई है।
और करीब कल की तारीख में पाँच लाख से अधिक लोग इकट्ठे होकर सड़कों पर सारे चिकित्सक उतरने वाले हैं और सरकार को ये संदेश देना चाहते हैं कि ये बिल हमें नामंजूर है और ये बिल लागू नहीं हो सकता। अगर ये बिल लागू होता है तो आप सब इस बात को अच्छे से समझ लीजिए कि आपको क्वालिटी केयर जो निजी चिकित्सकों के द्वारा प्राइवेट हॉस्पिटल्स में दी जा रही थी वो मिलना बंद हो जाएगी और जो सरकार गोल्डन आवर का ढिंढोरा पीट रही है उसके अंदर इलाज नहीं मिल पाएगा, क्योंकि परिवारजनों की और चिकित्सकों की बहस बढ़ेगी और इस बहस के चलते मरीज का जो इलाज टाइम पे मिलना चाहिए था वो नहीं मिलेगा। मरीज की मौत होना तय है। आपसी झगड़ों के कारण मरीज का उपचार टाइम पे नहीं हो पाएगा, न ही उसे टाइमली रेफर कर पाएगा, क्योंकि राइट टू हेल्थ बिल के अंदर फ्री की एम्बुलेंस भी प्राइवेट हॉस्पिटल को अवेलेबल करानी है। जहां सरकार की सारी एम्बुलेंसेज खराब पड़ी हैं वहां ये प्राइवेट हॉस्पिटल्स को थोपा जा रहा है कि आप उन पे फ्री में चिकित्सा दीजिए, फ्री में मेडिसिन दीजिए और फ्री में उन्हें शिफ्ट कराइए। तो ये कतई पॉसिबल नहीं है और ये आपके ही अधिकारों का हनन होने जा रहा है कि जो आपको राइट टू हेल्थ मिलना चाहिए, जो आपको इलाज मिलना चाहिए, वो आपको नहीं मिल पाएगा। और यदि आप इस बिल को समझ रहे हैं कि ये आपके भी खिलाफ है, सिर्फ वोट की राजनीति है, तो डेफिनेटली आप कल आएंगे और हम सबको सपोर्ट करेंगे, क्योंकि आज तक आपने सभी चिकित्सकों से इमरजेंसी में भी सहायता ली है, कभी परिवारजन होने के नाते, कभी मित्रगण होने के नाते, कभी किसी सोशल सोसाइटी के नेता होने के कारण, कभी आप कॉलोनी के नेता होने के कारण आपने आकर डॉक्टरों से फ्री में मशवरा भी लिया है, इलाज भी कराया है और रात गाहे बगाहे, रात में दिन में उनको डिस्टर्ब भी किया है और डॉक्टरों ने आप सबकी सेवा की है, पूरे तन मन धन से सेवा करी है। लेकिन आज एक मौका है कि आप इस ऋण को उतार सकते हैं। आप सभी चिकित्सकों को अपना सपोर्ट देकर आप उनको संबल दे सकते हैं इस कठिन समय में, जहां चिकित्सकों को आज पहली बार आप सबकी ज़रूरत पड़ी है। खुदा ना करे, भगवान ना करे कि आपके परिवार में कभी बीमार पड़े और आपको चिकित्सकों की सर्विसेज की ज़रूरत पड़े, और ये हो नहीं सकता कि आपको चिकित्सकों की सर्विसेज की ज़रूरत ना पड़े, लेकिन ये संबंध एक अच्छा बना रहे, हम आपको वैसे ही सेवाएं देते रहें जैसे कि हम पहले देते आए हैं। तो आज आपको उठकर खड़ा होना पड़ेगा, रैली में शामिल होना पड़ेगा और अपना विरोध दर्ज करना पड़ेगा और चिकित्सकों का साथ देना पड़ेगा। यदि आपने ऐसा नहीं किया तो हो सकता है कि भविष्य में डॉक्टर भी फिर आपको गाए बगाए किसी इमरजेंसी में आपको फ्री में जो व्हाट्सएप पे, फ़ोन पे जो सेवाएं देते आ रहे हैं, हो सकता है कि वो भी अब थोड़ा स्मार्ट बन जाए, वो भी थोड़ा समझदार बन जाए, क्योंकि खट्टे अनुभव और कड़वे अनुभव ज़िंदगी में कभी नहीं भूले जाते और फिर आपको उन सब का भुगतान करना पड़े और हो सकता है कि डॉक्टर आपको रिस्पॉन्स ही ना करें। तो ऐसी स्थिति ना आए।
अच्छा, हम पहले से ही हर मरीज की सेवा करते आए हैं, आगे भी करते रहेंगे। हम कटिबद्ध हैं हर मरीज की सेवा करने के लिए, इलाज करने के लिए, इमरजेंसी में सेवाएं देने के लिए। लेकिन हर इंसान का हक होता है कि उसके अधिकारों की रक्षा की जाए, उनको सम्मान दिया जाए। आज मुख्यमंत्री जी हमें चोर, लुटेरा, कसाई जैसे शब्दों से संबोधित कर रहे हैं। क्या ये हमारे माननीय मुख्यमंत्री को शोभा देता है कि समाज के सबसे एजुकेटेड, संभ्रांत सोसाइटी डॉक्टर्स को वो इस तरीके के शब्दों से संबोधित कर रही हैं? ये कतई शोभा नहीं देता। मैं रिक्वेस्ट करूंगी माननीय मुख्यमंत्री महोदय से कि अपने शब्द वो वापस लें और डॉक्टर्स की गरिमा बनाए रखें, नहीं तो ये आंदोलन और उग्र रूप लेता जाएगा और ये समाज को ही भुगतना पड़ेगा यदि चिकित्सकों का ये आंदोलन और उग्र रूप लेता है तो। इस आंदोलन को ख़त्म करने में हमारे सबका सहयोग कीजिए और हम सबको आपका सहयोग अपेक्षित है। आप सभी हमें कल की रैली में हमारे साथ शामिल होकर हमारा संबल बढ़ाइए, हमारा सपोर्ट करिए और हमारा मनोबल बढ़ाइए, ताकि हम उसी खुशी, उसी संबल और उसी मनोबल के साथ भविष्य में आपको सेवाएं देने में सक्षम हो सकें। कल की रैली में हमारे साथ शामिल होने के लिए मैं आपको अग्रिम धन्यवाद देती हूँ और आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप जितनी ज़्यादा संख्या में हमारे साथ शामिल होएंगे उतना ही हम आपके आभारी रहेंगे। धन्यवाद।
काला कानून, काला कानून, काला कानून।